भाषा शिक्षण के सिद्धांत की कड़ी में आज हम और दूसरे सिद्धांतों की चर्चा आपके सामने करेंगे। जैसे इसमें है क्रियाशीलता का सिद्धांत। देखिए, कक्षा शिक्षण में खासकर अगर आप भाषा शिक्षण कर रहे हो या इसके अलावे भी हम दूसरे विषयों को भी पढ़ाते हैं तो उसमें भाषा का ही प्रयोग करते हैं। लोअर एजुकेशन में ज़्यादा और हायर एजुकेशन में थोड़ा सा कम। आप थोड़ा सा क्रियाशीलन को बढ़ावा दीजिए। आपका मूवमेंट हमेशा होना चाहिए। आप अगर एक ही जगह फिक्स हो जाएंगे, एक ही तरीके से आप बोलेंगे, एक ही तरीके से आप बताएंगे, तो बच्चे के ऊपर उसका सकारात्मक असर नहीं होता है। ज़रूरत इस बात की है कि थोड़ा सा आप अपने हाव भाव, आप विभिन्न प्रकार से प्रदर्शन के मार्फत से, विभिन्न प्रकार से अपने जो मुखाकृति की जो भाव व्यंजना है, उन सारी चीज़ों के मार्फत से अगर आप बच्चों को पढ़ाते हैं या प्रशिक्षकों को पढ़ाते हैं तो इसका बड़ा लाभ होता है। इसलिए कक्षा में हमेशा इस बात का ध्यान रखा जाना चाहिए कि आपके द्वारा हमेशा क्रियाशीलन होता रहे। और इसके अलावे चयन का सिद्धांत, आप कक्षा में चाहे भाषा शिक्षण कर रहे हो, चाहे आप विभिन्न प्रकार के विषयों के बारे में आप वहाँ पर अध्यापन का कार्य कर रहे हो, कक्षा में आप चयन कीजिए कि कौन सा बच्चा प्रतिभाशाली है, कौन सा बच्चा डल माइंडेड है, कौन सा बच्चा व्यक्तित्व के स्तर पे एक्सट्रोवर्ट है, कौन सा बच्चा व्यक्तित्व के स्तर पे इंट्रोवर्ट है। इन सारी चीज़ों का चयन कीजिए और तब उसके बाद से आप भाषा शिक्षण के माध्यम से डिफरेंट मेथड्स को वहाँ प्रयोग कीजिए। और अगर ऐसा करते हैं आप ना, तो उन बच्चों के साथ आप न्याय करते हैं। क्योंकि देखिए, पढ़ाने के दरमियान हमेशा इस बात पर ध्यान रहना चाहिए कि विभिन्न प्रकार के बच्चे जो खास के विशिष्ट कैटेगरी के हों, उनके साथ ज़्यादातर न्याय हो। अगर आप इस प्रकार से इस चयन के सिद्धांत को आप वहाँ इम्प्लीमेंट करेंगे तो बच्चे का शिक्षण बढ़िया होगा, बच्चे का अधिगम बढ़िया होगा। और इसके अलावा विभाजन का सिद्धांत, आप देखिए कक्षा शिक्षण में डिफरेंट मोड के बच्चे होते हैं, डिफरेंट काइंड के बच्चे होते हैं, डिफरेंट टाइप के बच्चे होते हैं, और उन बच्चों का आप वर्गीकरण कीजिए और उसमें आप विभिन्न प्रकार से विभाजित कीजिए। फर्ज कीजिए आप आपकी किसी कक्षा में आईक्यू के हिसाब से अति प्रतिभाशाली बच्चों की संख्या चार है। आपकी कक्षा में सामान्य बच्चों की संख्या, जो सामान्य बुद्धि लब्धि के बच्चे होते हैं, उनकी संख्या सबसे ज़्यादा है, तीस है। मंद बुद्धि बालक या बालिकाओं की संख्या बीस है या पंद्रह है। तो इस प्रकार से आप उनको विभाजित कीजिए, उनका एक अलग अलग ग्रुप बना दीजिए। व्यक्तित्व के स्तर पर अगर आप उनका वर्गीकरण करते हैं तो फिर उसमें आप एक्सट्रोवर्ट वाले को, इंट्रोवर्ट वाले को, एम्बिवर्ट वाले को, तीन प्रकार से उनको अलग कीजिए। अगर आप एप्टीट्यूड के स्तर पर करते हैं तो किसकी रुचि मैथमेटिक्स में है, किसकी रुचि विज्ञान में है, किसकी रुचि गायन में है, किसकी रुचि वादन में है, इन सारी चीज़ों के मार्फत से आप उसका विभाजन कीजिए और छोटा-छोटा ग्रुप बना करके ऐसे बच्चों को अलग से अगर शिक्षा दी जाए, ऐसे बच्चों को अलग से पढ़ाया जाए, तो उन बच्चों के साथ न्याय होता है और वो बच्चे सही प्रकार से अधिगम कर पाते हैं। और इसके अलावे अनुकरण का सिद्धांत, देखिए शिक्षक बंधु जो मेरी बातों को सुन रहे हैं, इस बात पे सबसे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। चाहे आप हायर एजुकेशन में पढ़ा रहे हो, चाहे आप लोअर एजुकेशन में पढ़ा रहे हो, शिक्षक के पढ़ाने का बहुत कुछ असर बच्चों के ऊपर होता है। आप जैसे चलते हो, आप जैसे बोलते हो, आपका जैसे अपीयरेंस होता है, आप जिस अंदाज में आप अपनी बातों को बच्चों के सामने रखते हो, आप जिस प्रकार से ब्लैक बोर्ड पे, व्हाइट बोर्ड पे, किसी प्रकार के बोर्ड पे आप परफॉर्म करते हो, बच्चे अनुकरण के मार्फत से उन चीज़ों को आत्मसात करते हैं। खासकर जितना लोअर एजुकेशन है ना, निचली कक्षाएँ हैं ना, उन कक्षाओं में तो इसका ज़बरदस्त असर होता है कि जैसे ही शिक्षक को वो जिस प्रकार से वो पढ़ाते देखते हैं, बोलते देखते हैं, लिखते देखते हैं, बच्चे के ऊपर इसका असर होता है। अनुकरण के मार्फत से बच्चे उन चीज़ों को आत्मसात कर लेते हैं, उसको सीख लेते हैं और जब भी परफॉर्म करने की घड़ी आती है तो वैसे ही करते हैं। इसलिए हमको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि कक्षा में हम इस प्रकार का व्यवहार प्रदर्शित करें, हम कक्षा में इस प्रकार से मेथोडोलॉजी का प्रयोग करें, कक्षा में इस प्रकार से हम परफॉर्म करें कि बच्चे या प्रशिक्षु हमारा अनुकरण कर सके। और इसके अलावा है अभ्यास का सिद्धांत। हमने पिछले वीडियो में थोड़ी सी चर्चा इसके बारे में की थी कि देखिए, प्रैक्टिस एक बहुत बड़ी चीज़ है। लर्निंग के ऊपर जब विभिन्न प्रकार की थ्योरीज है, उसमें भी इसकी चर्चा थॉर्नडाइक, पावलोव, स्किनर, हल, इन सारे लोगों ने सविस्तार उन्होंने किया है। अब जैसे देखिए कि कक्षा में जब आप बच्चों को मैथमेटिक्स पढ़ा रहे हैं, खासकर जब आप ग्रामर पढ़ा रहे हैं या इस प्रकार के कोई ऐसे विषय पढ़ा रहे हैं, तो वहाँ पे प्रैक्टिस बहुत मायने रखता है। आप भाषाई संप्रेषण के माध्यम से बच्चों का अभ्यास आप लगातार कराते रहें।
अगर हो सके तो आप उसमें उनका साथ दें। और अगर ऐसा करने में आप कामयाब होते हैं तो क्या होता है कि अभ्यास के मार्फत से डिफरेंट एप्टीट्यूड होते हुए भी, डिफरेंट इंटेलिजेंस होते हुए भी, डिफरेंट पर्सनैलिटी होते हुए भी उस पाठ को वो सीख लेते हैं, उस पाठ को वो जान लेते हैं। इसलिए इस बात को हमेशा ध्यान में रखना है कि आप बच्चों को अभ्यास कराते रहें, उनको प्रैक्टिस कराते रहें। जब बच्चे प्रैक्टिस में रहते हैं ना तो वो बहुत सारी बातों को वैसे भी सीख लेते हैं। और इसके अलावा स्वयं संशोधन का सिद्धांत, एक शिक्षक को अपने पे कॉन्फिडेंस होना चाहिए। एक शिक्षक को इस बात का भान होना चाहिए कि कक्षा का जो डिमांड है, बच्चों का जो डिमांड है, बच्चों की रुचियों के अनुसार, बच्चों की अभिक्षमताओं के अनुसार, बच्चे की क्रिएटिविटी से संबंधित क्षमताओं के अनुसार, बच्चे के व्यक्तित्व के अनुसार, बच्चे के आईक्यू के अनुसार हम उस हिसाब से अपने संप्रेषण में संशोधन करें। कभी-कभी क्या होता है कि पढ़ाने के दरमियान, खासकर भाषा शिक्षण को करने के दरमियान या विभिन्न प्रकार के विषयों को पढ़ाने के दरमियान कि कोई कोई बात ऐसा है जिसको कि बहुत ही तीव्र गति में बोला जाता है और कोई कोई बात ऐसी होती है जिसको बहुत धीमी गति में बोला जाता है। कोई कोई बातें ऐसी होती है, कोई कोई प्रकरण ऐसा होता है, कोई कोई प्रसंग ऐसा होता है जिसमें क्या किया जाता है कि चेहरे पे भाव प्रदर्शित करने के लिए उस प्रकार के भाव को लाया जाता है। और कोई कोई बातें ऐसी होती है, कोई कोई प्रकरण ऐसा होता है जिसमें बड़े सहज सरल अंदाज में अपनी बातों को लोग वैसे ही रख देते हैं। तो बीइंग ए टीचर आपको ध्यान रखना चाहिए कि आप परंपरागत रूप से ना, बल्कि आप इस प्रकार से बिल्कुल साइंटिफिक वे में आप पढ़ाने के दरमियान अपनी मेथडोलॉजी में संशोधन करें, आप उस पाठ में भी संशोधन करें, आप उस एग्जाम्पल्स में भी संशोधन करें और संशोधित रूप से अगर बच्चे समझ रहे हैं उस बात को तो इस बात को आप बिल्कुल अमली जामा पहनाइए। अगर ऐसा करने में आप सक्षम होते हैं, ऐसा करके अगर आप बच्चों को समझाते हैं, बताते हैं, सिखाते हैं, तो बच्चे का अधिगम बड़ा ही मजबूत होता है और उसकी अमिट छाप पड़ जाती है इसकी मेमोरी ट्रेस में और अनकॉन्शियस में वो वैसे ही ट्रांसफर हो जाता है। और इसके अलावा है बहुमुखी प्रयास का सिद्धांत। देखिए, बहुत सारे शिक्षक बंधु कक्षा में हार मान जाते हैं। कभी-कभी क्या होता है, खासकर आखिरी घंटी में पढ़ाना बड़ा ही दुश्वारी वाला काम होता है, क्योंकि बच्चे मेंटली प्रिपेयर्ड होते हैं कि आखिरी घंटी है, मानसिक रूप से वह स्थिर नहीं रहते और ऐसी स्थिति में बच्चों को पढ़ाना बड़ा ही मुश्किल होता है। लेकिन जो कुशल शिक्षक होते हैं, जो दक्ष शिक्षक होते हैं, जो होशियार शिक्षक होते हैं, वो शिक्षक क्या करते हैं कि वो पढ़ाने के दरमियान हार नहीं मानते।
वो इस प्रकार से एग्जाम्पल्स देते हैं, इस प्रकार से सूत्रों का निरूपण करते हैं, इस प्रकार से अपनी बातों को रखते हैं कि बच्चे उन चीज़ों को बड़ी तीव्र गति से उसको सीखते रहते हैं। और इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत इस बात की है कि आप विभिन्न प्रकार से प्रयास करें, कभी इस कोने से, कभी उस कोने से। आप बच्चे को जैसे भी समझाना हो, निगाह बच्चे पे हो और फिर आपकी जो मेथडोलॉजी है उसके माध्यम से, अपने संप्रेषण के माध्यम से बच्चों को बात आप समझाने का प्रयास करें। आप ये भी देखें कि बच्चे की मनस्थिति क्या है, ये भी देखें कि बच्चे किस प्रकार से वहाँ अधिगम कर रहे हैं। आप इसलिए वहाँ पे विभिन्न प्रकार से प्रयास करें। अगर इस उदाहरण से नहीं समझ रहा दूसरा उदाहरण दीजिए, और दूसरे उदाहरण से नहीं समझ रहा है तीसरा उदाहरण दीजिए। अगर इस सूत्र से फिट नहीं बैठ रहा है तो दूसरे सूत्रों का वहां निरूपण कर दीजिए। संभव है आपको आकलन करने में कहीं मिस्टेक हो गया हो, इसलिए आप विभिन्न प्रकार से बहुमुखी जो प्रयास है उसको आप बच्चों के सामने पेश करते रहें। अगर ऐसा करने में आप कामयाब होंगे तो निश्चित रूप से न सिर्फ भाषा शिक्षण बल्कि भाषा के माध्यम से जो हम विभिन्न प्रकार के विषयों का हम शिक्षण करते हैं या अधिगम कराते हैं बच्चों को, बच्चे उसका सही प्रकार से, सटीक प्रकार से उसको वो सीख पाएंगे। आगे हम इस क्रम को आगे बढ़ाते हुए दूसरे वीडियो में आपके सामने होंगे।